हेलो फ्रेंड्स, अचार किसे पसंद नहीं होता। अचार देखते ही मुंह में पानी आ जाता है क्योंकि अचार होता ही इतना tasty है। तो विंटर सीज़न में बनने वाला गाजर मिर्ची का अचार जो आज हम बना रहे हैं वो इंस्टेंट ओनली 5 मिनट्स में बनाकर हमने रेडी कर दिया है। घर के ही सामानों से हमने क्विक वे में गाजर मिर्ची का अचार बना दिया है। अगर आपको ये अचार बनाना है तो आप वीडियो को एंड तक देखिएगा फ्रेंड्स, और मेरे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो पहले सब्सक्राइब कर लीजिए। लाइक के साथ साथ शेयर करना भी बनता है, तो प्लीज़ मेरी रेसिपी को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिएगा फ्रेंड्स, तो आपका तहे दिल से शुक्रिया होगा। तो यहाँ पर हम फटाफट से अचार बनाने का प्रोसेस स्टार्ट करते हैं। यहाँ पर मैंने 4 से 5 मिर्ची को कट कर लिया है। ये मैंने मोटी वाली मिर्ची ली है, जो मीठी मीठी मिर्ची होती है ना, मैंने वो ही कट करी है फ्रेंड्स। और साथ ही में मैंने 2 गाजर, बड़ी गाजर को चॉप कर लिया है इस तरह से लंबी लंबी साइज़ में। यहाँ पर मैंने मिर्ची और गाजर की जो साइज़ रखी है वो एकदम सिमिलर रखी है। तो ये जब मैंने काटी थी तो ये थोड़ी गीली थी, तो जब भी अचार बनाएं तो पूरी तरीके से हमें गाजर और मिर्ची को सुखाना है। तो गाजर को हमने इस तरह से प्रेस कर लिया है ताकि जो भी नमी हो वो कॉटन कपड़ा सोख ले। यहाँ पर हमने अच्छे से इसे हिला हिला कर सुखा लिया फ्रेंड्स। जब कभी भी कोई सा भी अचार बनाए तो पूरी तरीके से वो सूख जाना चाहिए। तो यहाँ पर इस तरह से हम पोंछ लेंगे ताकि जो हमारी गाजर है वो पूरी तरीके से सूख जाए। और साथ ही में यहाँ पर हम मिर्ची को भी मैंने वॉश करके कट करके पहले से ही रख लिया है। अब इसमें जो पानी है इसको भी हम इस तरह से कपड़े पर फैला देंगे और जो मिर्ची है इसे भी अच्छे से पोंछ लेंगे ताकि इसमें जो नमी है वो भी सूख जाए। और यहाँ पर हमने मोटी मिर्ची का यूज़ किया था फ्रेंड्स, तो ये मीठी मिर्ची है और ये मार्केट में आपको इजीली अवेलेबल हो जाएगी। और साथ ही में मैंने कच्ची घानी का ऑयल लिया है फॉर्च्यून वाला, और इसकी जो MRP है वो 96 रुपीज़ है। और साथ ही में जो ये हम सरसों का ऑयल ले रहे हैं ना, ये बहुत ही tasty बनाता है अचार को और ठंडा भी रखता है हमारे शरीर को। यहाँ पर हमने 500 ml की बोतल ली है, तो अभी इसे हम ओपन कर लेते हैं। यहाँ पर हम इसे ओपन करके पहले कढ़ाई में डाल देंगे। पहले क्या करना है, हमें ऑयल को गर्म करना है। तो मैं कढ़ाई में आधी बोतल को डालकर ऑयल को अच्छे से गर्म कर लूँगी, because क्या करना है, हमें इंस्टेंट अचार बनाना है। तो फटाफट से हम ऑयल को गर्म करके और ठंडा कर लेंगे। यहाँ पर हम जो अचार है इसको पकाएंगे भी नहीं, छोकेंगे भी नहीं, फटाफट से इंस्टेंट इतनी जल्दी बनाएंगे कि आप सोच भी नहीं पाएंगे कि हमने अचार बनाकर रख भी दिया है। तो यहाँ पर हम इसे गर्म कर लेते हैं। पर हमने मिर्ची और गाजर को बाउल में डाल दिया है। अब है मसाले डालने की बारी। तो यहाँ पर हम 1 टीस्पून के बराबर काली मिर्च पाउडर, 1 टीस्पून सफ़ेद नमक, 1 टीस्पून सेंधा नमक, 1 टीस्पून काला नमक, मतलब रॉक सॉल्ट और जो ब्लैक सॉल्ट है वो डाल दिया है हमने। साथ ही में यहाँ पर हम 1.5 टीस्पून हींग डाल देंगे।
अचार कोई सा भी हो, अगर हींग ना डले तो मज़ा नहीं आता अचार में। तो यहाँ पर हमने हींग डाल दिया है और साथ ही में 2 टीस्पून के बराबर यहाँ पर हम चाट मसाला डाल देंगे और साथ ही में 2 टीस्पून यहाँ पर हम गरम मसाला डाल देंगे। चाट मसाला डालना टोटली ऑप्शनल है, अगर आप डालना चाहते हैं तो डाल सकते हैं, नहीं तो स्किप भी कर सकते हैं। तो मैंने यहाँ पर 2 टीस्पून के बराबर गरम मसाला डाल दिया है और साथ ही में यहाँ पर हम डालेंगे जीरा। तो मैं 2 टीस्पून के बराबर जीरे की क्वांटिटी आप कम ज़्यादा कर सकते हैं टेस्ट अकॉर्डिंग। यहाँ पर हम साथ ही में 2 टीस्पून सौंफ डाल देंगे। अभी हम पहले अचार को अच्छे से मिक्स करेंगे। अगर हमें लगता है थोड़ा सा टेस्ट कर सकते हैं, बीच में एक गाजर टेस्ट कर सकते हैं, अगर लगता है तो हम जो मसाले हैं उनकी क्वांटिटी को डबल कर सकते हैं। पहले मैं इतना ही डाल रही हूँ और साथ ही में 2 टीस्पून के बराबर कलौंजी डाल देंगे और साथ ही में यहाँ पर हम 4 टीस्पून के बराबर मेथी दाना डालेंगे। इसको हमने क्रश नहीं किया है फ्रेंड्स, ना इसको हमने सेका है। जैसी मेथी आती है ना ओरिजिनल, वैसी ही मेथी मैंने यूज़ की है। तो मैं 4 टीस्पून के बराबर मेथी दाना डाल दूंगी और साथ ही में 3 टेबल स्पून के बराबर यहाँ पर हम क्या डाल देंगे, मिर्ची डाल देंगे। मिर्ची और नमक की क्वांटिटी को आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग कम ज़्यादा भी कर सकते हैं, ये आपकी अपनी चॉइस है।
साथ ही में 1 टीस्पून के बराबर धनिया पाउडर और हाफ टी स्पून हल्दी पाउडर डाल देंगे। और मैंने पहले से ही इंस्टेंट नहीं करा है, पहले से ही मेरे पास धनिया पाउडर, काली मिर्ची और सौंफ को मैंने पहले से ही क्रश कर रखा है और एक डिब्बा भर रखा है। इसको मैं मिक्सी में दरदरा मैंने पीस लिया था फ्रेंड्स, तो मैं 2 स्पून के बराबर इसमें डाल दूँगी। ये पकौड़ी में डालते हैं मोस्टली, तो अगर आप डालना चाहें तो डाल सकते हैं, नहीं तो स्किप भी कर सकते हैं। और खटाई के लिए मैं अमचूर पाउडर डालूंगी, तो 3 स्पून के बराबर मैंने अमचूर पाउडर डाल दिया है। इससे खटाई बहुत ही अच्छी आएगी फ्रेंड्स। यहाँ पर मैंने अमचूर पाउडर डालने के जस्ट बाद क्या किया था, ऑयल को पहले से ही गर्म करने के लिए रख दिया था, तो मैं इंस्टेंट गर्म करके उतार लेती हूँ और इसे पूरी तरीके से मैं ठंडा कर लूँगी। बट उससे पहले जैसे ये ठंडा होगा उसके बाद हम मिक्स करेंगे। तो पहले मसाले को हम यहाँ पर क्या करेंगे, अच्छे से मिक्स कर देंगे। इस तरह से घुमा घुमा कर ऊपर नीचे करते हुए इसे प्रॉपरली मिक्स करना है। मिक्स करने के जस्ट बाद आप देख सकते हैं जो कलर आया है ना, वो बहुत ही शानदार आया है। और मुझे क्या है ना, अचार को tasty और मसालेदार बनाना है, स्पाइसी बनाना है, उसके लिए मैंने 2 स्पून सॉल्ट का पाउडर डाल दिया है। इससे तीखापन आएगा फ्रेंड्स अचार में। और साथ ही में मुझे मसाला थोड़ा कम लग रहा था तो 2 स्पून के बराबर मैंने सौंफ डाल दी है। 1 स्पून यहाँ पर हम जीरा डाल देंगे। साथ ही में यहाँ पर हम मेथी दाना और कलौंजी भी डाल देंगे। तो मैंने 1 स्पून मेथी दाना और 1 स्पून ही कलौंजी डाल दी है। इससे क्या है ना, जो हमारा मसाला है वो थोड़ा भर जाएगा, इसलिए मैंने यहाँ पर क्वांटिटी थोड़ी डबल कर दी है। इस तरह से आप भी जब बनाते हैं ना तो अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग कम ज़्यादा कर सकते हैं मसालों को। यहाँ पर हम मसाले को ऊपर नीचे करते हुए अच्छे से मिक्स करते हुए लगातार चलाते जाएंगे।
यहाँ पर जो मैंने ऑयल गरम किया था उसको थोड़ा ठंडा करने के जस्ट बाद मैं 2 बड़े चम्मच यहाँ पर ऑयल के डाल दूंगी और अच्छे से मिक्स कर दूंगी। इससे क्या है ना, थोड़ा सा शाइनी टेक्सचर आ जाएगा और अचार दिखने में बहुत ही सुंदर लगेगा। तो यहाँ पर हमने ऑयल डाल दिया है।
कमेंट करके फटाफट से बताइए कि आप मेरा वीडियो कहाँ से देख रहे हो, कौन सी कंट्री, कौन सी सिटी, प्लीज़ कमेंट कर दीजिए। और यहाँ पर हमारा अचार अच्छे से मिक्स हो जाएगा ना, तो मैं इसको कांच के जार में फिल करूँगी। तो यहाँ पर हमने ले लिया है कांच का जार और इसमें हम फटाफट से इस अचार को डाल देते हैं। और साथ ही में जो ऑयल मैंने गरम किया था उसी ऑयल में मैं 2 स्पून के बराबर पीली सरसों डाल दूँगी। इससे जो खटाई आएगी और जो टेस्ट आएगा ना वो बहुत ही शानदार आएगा। तो यहाँ पर हमारा जो ऑयल है पूरी तरीके से ठंडा हो चुका है। तो बस कुछ भी नहीं किया हमने फ्रेंड्स, 5 मिनट में ये अचार की रेसिपी बनाकर रेडी कर दी और जो ऑयल है वो पूरा का पूरा हमने डाल दिया है। अचार का एक कायदा होता है फ्रेंड्स कि जो ऑयल है वो पूरा ऊपर तक, टॉप लेवल तक ऊपर तक आना चाहिए, कम नहीं रहना चाहिए ऑयल। तो यहाँ पर एक बार तो हमने पूरा ऑयल डाल दिया, बट मुझे क्या है ना थोड़ा ऑयल कम लगा, मतलब ये ड्राई लगा। मैंने एक जार में भी इसे अच्छे से मिक्स किया, प्रेस किया। मिक्स करने के जस्ट बाद मुझे थोड़ी सी ऑयल की क्वांटिटी कम लगी because पूरा का पूरा ऑयल इसने सोख लिया है। तो मैंने उसी कढ़ाई में थोड़ा सा मतलब 2/3 कप के बराबर ऑयल डाल दिया है। मैं इसे गर्म करने के जस्ट बाद वापस से अगेन ठंडा करूँगी और ठंडा होने के जस्ट बाद ही मैं इसे अचार में डालूंगी। तो यहाँ पर हमारा जो ऑयल है वो पूरी तरीके से गर्म हो चुका है और गर्म होने के जस्ट बाद मैंने इसे पूरी तरीके से ठंडा कर लिया है। इस ऑयल को मैं क्या करूँगी, जो अचार बनाया है इसमें डाल दूँगी। तो देखा आपने कितना आसान है घर पर ही गाजर मिर्ची का अचार बनाना। ना मैंने इसे पकाया है, ना इसे मैंने छोका है, ना इसे फ्राई किया है। इंस्टेंट मैंने गाजर मिर्ची का अचार बनाकर रेडी कर लिया है। ऑयल भी टॉप लेवल तक आ चुका है फ्रेंड्स। यहाँ पर ऑयल की क्वांटिटी बिल्कुल भी कम नहीं है। अब इसे हम जैसे जैसे प्रेस करेंगे और जैसे जैसे ये गलेगा वैसे वैसे ये अचार बनकर रेडी हो जाएगा और भी ऑयल आ जाएगा। तो यहाँ पर जो हमने ये अचार की रेसिपी बनाई है ना, ये इवनिंग टाइम में बनाई है फ्रेंड्स। तो मॉर्निंग में जब हम खाना खाएंगे या पराठा खाएंगे ठंडा, तो उसके साथ जब ये खाएंगे ना तो मज़ा आ जाएगा। तो देखा आपने कितना आसान है, घर पर ही घर के ही सामानों से हमने शानदार वाला अचार बनाकर रेडी कर लिया है। तो फटाफट से आज की रेसिपी को आज ही ट्राई कीजिएगा और गाजर जाने से पहले इसे फटाफट से बनाकर रेडी कर लीजिएगा। ये जो अचार है वो फटाफट से बनाएंगे और खाएंगे ना तो मज़ा आ जाएगा।
मिलते हैं एक न्यू रेसिपी के साथ एंड बाय।